तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने कंप्यूटर लैपटॉप में व्हाट्सएप कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, उसे चला सकते हैं। तो वो प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पर ये देखिए मेरा WhatsApp Install है। अब चलिए मैं इसको थोड़ा सा ओपन करके दिखाता हूँ आपको। तो देखिए यहाँ पर ये साइड में देख सकते हैं जितने भी मेरे कॉन्टैक्ट वगैरह थे वो यहाँ पे सब शो होंगे। तो किसी पर भी क्लिक करके आप जो है ना उससे चैट कर सकते हैं। तो चलिए कैसे आपको डाउनलोड इंस्टॉल करना है वो मैं पूरा प्रोसेस आपको समझाता हूँ। तो सबसे पहले जो है ना आपको गूगल क्रोम ओपन कर लेना है एंड यहाँ पर आपको सर्च करना है WhatsApp download. इसके बाद आपको देखिए फर्स्ट लिंक पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से कुछ नया पेज ओपन होगा। अब देखिए यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करोगे ना तो ये डाउनलोड नहीं होगा। क्या है ना कि अब ये यहाँ से डाउनलोड नहीं होता है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले जो है ना एक नया डेस्कटॉप ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको सर्च करना है व्हाट्सएप वेब, है ना। फिर उसके बाद व्हाट्सएप वेब, ये इस पर क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ पर बार कोड आ गया। अब आपको अपना फ़ोन लेना है, फ़ोन लेना है, इसमें अपना व्हाट्सएप ओपन करना है। यहाँ से जो है ना आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको देखिए लिंक डिवाइस, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ से जो है ना लिंक का डिवाइस, इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ से यूज मोबाइल डेटा, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब इसके बाद लॉक मांगेगा, लॉक खोल दीजिए और इसके बाद कुछ इस तरीके से ओपन होगा। इसको जो है ना बार कोड को स्कैन कर लेना है तुमको। तो ये देखिए इस तरीके से स्कैन हो गया है, थोड़ा सा टाइम लेगा। तो आपके मोबाइल में इस तरीके से स्क्रीन आ जाएगी। अब इसके बाद जो है ना आपका पूरा मोबाइल का व्हाट्सअप यहाँ पे आ जाएगा, कंप्यूटर में आ जाएगा, है ना। उसके बाद आपको मोबाइल को बंद कर देना है, नेट नहीं बंद करना है आपको अपने फ़ोन का। अब इसको जो है ना कंप्यूटर में इंस्टॉल कैसे करें, डेस्कटॉप पे कैसे लाएं, तो मेन मुद्दा ये है। तो इसके लिए जो है ना आपको उसके बाद आपको देखिए यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको आना है कहाँ, ये मोर टूल्स। उसके बाद देखिए save as create shortcut new window. तो आपको जो है ना क्रिएट शॉर्टकट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे देखिए क्रिएट, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब क्या करना है आपको यहाँ से इसको ना बंद कर देना है, ठीक है। अब ये देखिए व्हाट्सअप आ गया मेरा। अभी जो है ना इसका लोगो कुछ इस तरीके से आ रहा है क्योंकि जो हमारा 2023 का जो लेटेस्ट वर्जन है कुछ इस तरीके से इसका लोगो दिखाई देता है। और इसको जो है ना इस पर जैसे आप डबल क्लिक करोगे ना तो देखिए यहाँ पे ओपन हो गया। तो इस तरीके से आप जो है ना व्हाट्सएप अपने कंप्यूटर लैपटॉप जो भी हो उसमें चला सकते हैं। अगर आपको लगता है कि कहीं आपका कोई व्हाट्सअप और कोई यूज ना कर ले तो इसके लिए आपको जो है ना यहाँ पे क्लिक करना है थ्री डॉट पे एंड यहाँ से लॉग आउट कर दीजिए। एंड आप मोबाइल से भी कर सकते हैं, जहाँ से हमने इसको स्कैन किया था ना वहाँ पे नीचे ऑप्शन आएगा क्रोम का, तो वहाँ से जो है ना इसको लॉग आउट कर दीजिए, आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।